हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का चैनल पर स्वागत है। मैं आपको एक बात कहूँ, यदि आप अमेजन से किसी भी प्रकार का आपके काम का कोई प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाके खरीद सकते हैं। आज शुरू करते हैं। शिक्षकों के संबंध में एक बहुत बड़ा अपडेट आया है, बहुत बड़ा आदेश जारी हो चुका है। पूरे प्रदेश के अतिथि शिक्षकों के लिए बहुत बड़ी खबर है। आप खबर से अपडेट हो जाएँ, क्योंकि सरकार अब क्या करने जा रही है उसके बारे में आपको जानना जरूरी होगा, अन्यथा आगे कुछ नहीं हो सकता। इसलिए शुरू करते हैं आज आपके काम की खबर। मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक तथा अन्य संविदा कर्मचारियों के नियमितीकरण के लिए सरकार ने जारी किया आदेश। मंत्रिपरिषद गठन समिति का आदेश बनाया है। उस आदेश में क्या है आगे हम देखते हैं। पूरे प्रदेश के अतिथि शिक्षकों के लिए बड़ी खबर है। यदि आपको खबर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि यह काम इतने लंबे समय से अटका हुआ है। सोशल मीडिया या फिर अन्य प्रशासनिक कारणों से ही यह मसला हल हो सकता है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चाहे वो किसी भी प्रकार का अपडेट हो। शुरू करते हैं आज आपका अपडेट। मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार ने मध्य प्रदेश शासन के लिए काम कर रहे अतिथि शिक्षक, संविदा कर्मचारी एवं ग्राम पंचायतों में कार्यरत रोजगार सहायकों की मांगों को पूरा करने के लिए मंत्री परिषद समिति का गठन कर दिया है। मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से जारी आदेश के अनुसार समिति में गोविंद सिंह सामान्य प्रशासन मंत्री, ओमकार सिंह मरकाम जनजाति कार्य मंत्री, प्रभु राम चौधरी मंत्री स्कूल शिक्षा विभाग, तरुण भनोट वित्त मंत्री, अपर मुख्य सचिव सामान्य प्रशासन विभाग एवं प्रमुख सचिव वित्त विभाग को शामिल किया गया है। आदेशित किया गया कि उक्त समिति तीन माह में अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करेगी। नियमितीकरण का जो प्रतिवेदन है, सरकार ने कहा है कि समिति आप अगले तीन महीनों में इस पे अपनी फैसला सुनाएं। आदेश मैं आपको बता दूं थोड़ा बड़ा करके। मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग मंत्रालय आदेश, भोपाल दिनांक 9 फरवरी 2019 को आदेश जारी हुआ है। क्रमांक F three slash zero six two thousand nine. राज्य शासन एतद द्वारा अतिथि शिक्षकों, रोजगार सहायकों, अन्य संविदा कर्मचारियों के संगठनों से प्राप्त अध्यादेश जो उनके स्थायीकरण और अन्य मांगों से संबंधित है और जिनमें वित्तीय भार निहित नहीं है, पर विचार कर निर्णय लेने हेतु निम्न निम्नानुसार मंत्रिपरिषद समिति का गठन करता है। इस मंत्रिपरिषद में कौन-कौन लोग शामिल हैं? गोविंद सिंह मंत्री सामान्य प्रशासन विभाग, ये अध्यक्ष हैं। श्री ओमकार सिंह मर, मरकाम मंत्री जनजाति कार्य विमुक्त घुमक्कड़, ये सदस्य हैं।
डॉक्टर प्रभुराम चौधरी मंत्री स्कूल शिक्षा विभाग, ये भी सदस्य हैं। श्री तरुण भनोत मंत्री वित्त योजना आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग, ये भी सदस्य हैं। अपर मुख्य सचिव सामान्य प्रशासन विभाग, ये भी संयोजक हैं। प्रमुख सचिव वित्त विभाग, ये भी सदस्य हैं। उक्त समिति तीन माह में अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करेगी। 9 फरवरी 2019 को ये आदेश सरकार ने सभी को दे दिया है और इस आदेश में ये पाँच मंत्रालय शामिल हैं। मध्य प्रदेश के राज्यपाल के नाम से तथा आदेशानुसार 9 फरवरी 2019 माधवी नागेंद्र उप सचिव मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग। इस प्रकार का पूरा आदेश जारी हो गया है। अब इस आदेश के बाद क्या होगा? इसके पहले मध्य प्रदेश कांग्रेस अतिथि शिक्षक के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने क्या अपडेट दिया है उसके बारे में भी हम जान लेते हैं। अतिथि शिक्षक कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष आशीष जैन ने परीक्षा घोटाले में बदनाम हुई व्यावसायिक परीक्षा मंडल अर्थात पीबी द्वारा हो रही माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती शीघ्र निरस्त करने की मांग की है। अतिथि शिक्षक कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष आशीष जैन का कहना है कि कांग्रेस ने अपने वचन पत्र में परीक्षा घोटाले में बदनाम हुए व्यावसायिक परीक्षा मंडल जैसे परीक्षा एजेंसी को बंद करने का ऐलान किया था ताकि शिक्षक भर्ती परीक्षा न हो सके और जो भर्ती निकली है उसमें अतिथि शिक्षकों का नियमितीकरण हो सके। लेकिन उन्होंने बताया कि अतिथि शिक्षक कांग्रेस के बैनर तले सभी जिलों में संगठन स्तर पर सरकार को घेरने की तैयारी चालू हो गई है। पहले कांग्रेस वचन पत्र द्वारा व्यापम जैसे परीक्षा एजेंसी को बंद करे, पीबी द्वारा हो रही माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा शीघ्र निरस्त करवाए तथा सरकार अतिथि शिक्षकों से किए गए वादे को पूरा करे। ये प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष आशीष जैन ने कहा है। उसके एक दिन बाद सरकार ने मंत्रिपरिषद समिति का गठन किया और ये आदेश जारी कर दिया कि अतिथि शिक्षकों तथा अन्य संविदा कर्मचारियों के नियमितीकरण तथा उनकी अन्य मांगों के ऊपर ये समिति कार्य करेगी और अगले तीन महीने तक इस पे फैसला लेगी। अब अगले तीन महीने तक क्या होगा? कांग्रेस सरकार जब अपने वचन पत्र से अभी मुकर रही है तो इसकी क्या गारंटी होगी कि लोकसभा चुनाव के बाद सभी अतिथि शिक्षकों को नियमित किया जाएगा। अतः हम सभी अतिथि शिक्षकों को सरकार के समक्ष 12, 13 तथा 15 फरवरी को भोपाल में एकजुट होना चाहिए, अन्यथा सरकार लोकसभा चुनाव तक इसे ऐसे ही खींचेगी, उसके बाद कुछ नहीं हो सकता। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष भी कह रहे हैं, सरकार ने भी इस पे काम किया है, लेकिन अनुमान ऐसा लगाया जा रहा है कि सरकार लोकसभा चुनाव तक इन सब चीज़ों को खींचते रहेगी और बाद में कह देगी कि अब हमारे पास वित्तीय भार नहीं है, क्योंकि इसी प्रकार किसान कर्ज माफ़ी के लिए सरकार ने ऐसा ही कहा है और दस दिन का कर्ज माफ़ी का बोला, लेकिन अभी कम से कम 45 से 50 दिन हो गए, अभी तक किसानों के कर्ज खाते में पैसा नहीं पहुंचा है। सरकार इस प्रकार के वादे करके जनता को टाइम पास करवा रही है, ये प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष का कहना है। तो इस प्रकार से पूरा अपडेट था। आपको यदि अपडेट अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब चैनल More Creative को इसी प्रकार की खबरों के लिए सब्सक्राइब कर ले तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दे ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। तो मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।